हेलो एवरीवन, मैं हूँ राकेश, स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो में। दोस्तों, एक व्यूअर्स का मुझे कमेंट आया था और वो जानना चाह रहे हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, सोलर से Cold Storage वाला बिजनेस के बारे में वीडियो बनाओ सर। मतलब उनके कहने का मतलब ये ये है कि कोई ऐसे व्यक्ति हैं, कोई ऐसे व्यूअर्स हैं जो Cold Storage का बिजनेस करते हैं। जैसा कि बहुत सारा स्टोरेज ऐसा है जहाँ पे फ्रूट्स रखा जाता है, वेजिटेबल्स रखा जाता है, और बहुत सारा ऐसा भी है कि जहाँ पर जो है आठ महीने के लिए, नौ महीने के लिए आलू भी रखते हैं वहाँ पर। ओके, तो बहुत सारे लोग ऐसा है जो बिजनेस करना चाहते हैं और बहुत सारे लोग बिजनेस कर रहे होंगे, तो वहाँ पर जो है इलेक्ट्रिसिटी का ज़्यादा कंज्यूमशन होता होगा, ऐसा उनका कहने का मतलब है। अगर हम ये पूरे Cold Storage सिस्टम को अगर हम सोलर पैनल से रन करेंगे तो उससे जो है हमें कितना प्रॉफिट होने वाला है, उनका जो है ये इस तरह से कहना है। ओके, तो आज का जो पूरा टॉपिक है इसी के ऊपर है। सबसे पहले हम लोग समझेंगे Cold Storage के Project Report के बारे में कि आखिर उसमें कौन-कौन सा कंपोनेंट होता है और किस प्रकार से सारा फंक्शन जो है काम करता है। ओके, तो सबसे पहले मैं इस पॉइंट को डिलीट कर दे रहा हूं, जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर है, इसको मैं हटा दे रहा हूं। और यहां पर जो है सबसे पहले मैं ये सारे पॉइंट को मैं हाईलाइट कर ले रहा हूं ताकि आप लोग अच्छे से देख पाएंगे। तो आज का जो हमारा हेडिंग है वो है Cold Storage business के बारे में, और आज हम समझने वाले हैं Cold Storage Project Report के बारे में। और जैसा कि पहले मैंने आपको बताया कि Cold Storage के लिए आपको कितना किलोवाट का सोलर सिस्टम लगाना पड़ेगा, एक्चुअली ये जो है कोई फिक्स नहीं है, ये डिपेंड करता है आपके Cold Storage की कैपेसिटी के ऊपर, कितना क्षमता है उसका, उसके ऊपर, मतलब जितना लोड रहेगा उसके हिसाब से आपको सोलर प्लांट लगाना पड़ेगा। ओके, तो सबसे पहले आज हम समझ लेते हैं Cold Storage के Project Report के बारे में। ओके, और कल मैं वीडियो बनाऊंगा इस पे जो है कितना लोड चलने वाला है उसके हिसाब से हम लोग, मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इस पर जो है आपको कितना किलोवाट का सोलर सिस्टम लगाना पड़ेगा और उसमें कितना खर्च आने वाला है और कितना पैसा आप सेविंग कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले मैं ये सारे पॉइंट को मैं हाईलाइट कर ले रहा हूं ताकि आप लोग अच्छे से देख पाएंगे। तो सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं मैंने डिस्क्रिप्शन डाला है और डिस्क्रिप्शन में डाला हूं Cold Storage, और Cold Storage का जो क्षमता है यानी कैपेसिटी है वो है पाँच, पाँच हज़ार पाँच सौ क्विंटल पर डे का, मतलब उतना क्षमता है, मतलब डेली जो है आप पाँच हज़ार पाँच सौ क्विंटल पर डे जो है आप उसमें मटेरियल रख सकते हैं और निकाल सकते हैं। इतना कैपेसिटी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। ओके, बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे भी होंगे जो 100 क्विंटल्स का, 200 क्विंटल्स का, 1000 क्विंटल्स का, 3000 क्विंटल्स का या फिर 5000 क्विंटल्स का जो है, अ, प्लांट लगा, ल-, लगाए होंगे या फिर लगाने वाले होंगे, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर। ओके, तो उसके हिसाब से जो है आपको टोटल कॉस्ट में या फिर इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमशन में आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए जनरली ये प्रोजेक्ट जो है ये लॉन्ग टर्म्स के लिए रहता है, शॉर्ट टर्म्स के लिए नहीं है कि चलो साल दो साल पाँच साल चलाए बंद कर दिए, ऐसा नहीं है। अगर आप इस टाइप का बिजनेस करना चाहते हैं तो आपको जो है लॉन्ग टर्म्स के लिए सोचना पड़ेगा। मान लीजिए 25 साल के लिए, 50 साल के लिए, 100 साल के लिए, मतलब जनरेशन टू जनरेशन के लिए आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो है ह्यूज अमाउंट पैसा खर्च होता है। ओके, कम से कम जो है 4 करोड़ 5 करोड़ रुपए आपको खर्च होने वाला है। यदि आप इतना पैसा इन्वेस्ट करने, करना, करना चाहते हैं या फिर करते हैं तो आपको जो है लॉन्ग टर्म्स के लिए आपको सोचना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर जो हमारा Cold Storage का जो कैपेसिटी है वो है यहाँ पर 5500 क्विंटल पर डे का। ओके, क्लियर। अगर इसी चीज को हम लोग अगर केजीस में देखेंगे तो पाँच लाख पचास हजार केजीस जो है इसका क्षमता है, इतना केजीस होने वाला है। इसका कैलकुलेशन सिंपल है, जैसे देखिए क्विंटल में हम लोग जानते हैं कि 100 केजी होता है, तो सिंपली क्या कीजिए 5500 को 100 से मल्टीप्लाई कीजिए तो वो केजी में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि इतना बड़ा प्लांट लगाने के लिए आपको कितना एरिया का रिक्वायरमेंट होने वाला है। ओके, तो यहाँ पर जो है आप पॉइंट देख पा रहे होंगे एरिया, एरिया जो है यहाँ पर 10,000 स्क्वायर फीट से लेकर के 15,000 स्क्वायर फीट का एरिया जो है रिक्वायर्ड होने वाला है। ये जो है मिनिमम आपको इतना रिक्वायर्ड होगा, मैक्सिमम जो है थोड़ा बहुत बढ़ भी सकता है क्योंकि आप अपना ऑफिस बनाएंगे या फिर कहीं स्टोरेज रूम बनाएंगे। ये सिर्फ जो है ये चैम्बर का है, जो आपका जो Cold Storage चैम्बर है उसका एरिया है। अगर मान लीजिए कहीं पर आप गोदाम बना रहे हैं या कुछ बना रहे हैं तो वो ज़्यादा एरिया और कवर करेगा। ओके, तो यहाँ पर जो है मैं सिर्फ चैम्बर का एरिया मैं कंसिडर कर रहा हूँ, जहाँ पे आप सामान रखने वाले हैं, जहाँ पे आप Cold Storage के लिए आप सामान रखने वाले हैं, चाहे वो वेजिटेबल्स हो, चाहे वहाँ पर जो है आप फ्रूट्स रख रहे हैं या फिर कुछ भी, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, तो इसके लिए मैं यहाँ पर इतना एरिया जो है कंसिडर मैं करके चल रहा हूं कि कम से कम जो है आपको 10,000 स्क्वायर फीट से लेकर के 15,000 स्क्वायर फीट का एरिया कवर करने वाला है। ओके, उसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर जने देखिए हम लोग क्या करते हैं, रॉ मटेरियल के रूप में हम लोग क्या रखते हैं उसमें, चाहे हमारा वेजिटेबल्स होगा या फिर फ्रूट्स होगा, मतलब कच्चा सामान हम लोग रखते हैं ताकि हमारा सामान जो है सुरक्षित रहे काफ़ी समय के लिए, महीना भर के लिए, 2 महीना के लिए, 6 महीना के लिए, 9 महीना के लिए। क्योंकि अगर आप लोग आलू रखते होंगे अगर Cold Storage में तो जनरली आप लोग देखते होंगे कि 8 से 9 महीना तक आप लोग रखते हैं, और लेकिन जो बिजनेस करने वाले हैं वो 2 महीना में निकाल के बेच देंगे, 3 महीना में निकाल के बेच देंगे या फिर 6 महीना में निकाल करके बेच देते हैं। तो जनरली देखिए जो बिजनेस है Cold Storage का वो ऐसा ही चलता रहता है। जो बिजनेसमैन है, जो मान लीजिए कि वेजिटेबल्स का बिजनेस करते हैं या फिर फ्रूट्स का बिजनेस करते हैं, वो क्या करेंगे, कम रेट में खरीद करके Cold Storage में डाल देंगे और जब उसका रेट बढ़ेगा तब वो निकाल करके बेचेंगे मार्केट में, ताकि उनको प्रॉफिट उसमें मिलेगा। तो वहाँ पर जो तकरीबन कोई कोई मतलब ऐसा बिजनेसमैन है जो दो महीना के लिए रखते हैं, कोई एक महीना के लिए रखते हैं और कोई छः छः महीना के लिए रखते हैं और कोई नौ महीना दस महीना के लिए भी रखते हैं। ओके, तो डिपेंड करता है उनके ऊपर कितना दिन के लिए रख रहे हैं, तो उसी के हिसाब से जो Cold Storage के मालिक होते हैं वो उसका रेट जो है चार्ज करते हैं। ओके, तो यहाँ पर रॉ मटेरियल में हमारा जो है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स होने वाला है, मतलब कच्चा सामान होने वाला है। ओके, उसके बाद अगर अगर यहाँ पर हम बात करें कि इसका जो है वर्किंग कैपिटल कितना होने वाला है। ओके, तो वर्किंग कैपिटल अगर देखिएगा तकरीबन उनचास लाख से लेकर के पचपन लाख होने वाला है, ये वर्किंग कैपिटल इतना है। ओके, उसके बाद अगर हम देखेंगे कि भैया मशीन का कॉस्ट कितना आने वाला है, जैसा कि मान लीजिए अगर Cold Storage बना रहे हैं तो उसमें जो है बहुत सारा मैकेनिज्म यूज होता है, चाहे आपका डीजी होगा, चाहे आपका कूलिंग चैम्बर होगा, चाहे वहाँ पर मान लीजिए कि जो रेफ्रिजरेटर होगा या फिर जिसको एसी बोलते हैं एसी चैम्बर होगा, मतलब जो भी कंपोनेंट्स यूज होता है वो सारे कंपोनेंट्स को लेकर के अगर हम इसका कॉस्ट देखेंगे टोटल मैकेनिज्म का, टोटल कंपोनेंट्स का, तो इसका कॉस्ट जो है तकरीबन 405 लाख से लेकर के 410 लाख होने वाला है। इतना कॉस्ट आएगा टोटल कंपोनेंट का, टोटल मैकेनिज्म का, जितना भी यूज होता है Cold Storage के लिए ए टू जेड के लिए। ओके, इतना कॉस्ट आने वाला है। ओके, क्योंकि देखिए इसमें इंस्टॉलेशन कॉस्ट इंक्लूड नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इसका मटेरियल है, मटेरियल का कॉस्ट है। ओके, मतलब जितना भी कंपोनेंट्स होता है ए टू जेड कंपोनेंट्स का रेट इसमें इंक्लूडेड है। ओके, मतलब इतना में आपके घर तक, आपके साइट तक, जहां भी है लोकेशन वहां तक पहुंच जाएगा। ओके, उसके बाद अब हम बात करते हैं कि टोटल प्लांट का कॉस्ट कितना होने वाला है। ओके, क्योंकि देखिए ये तो मशीन आ गया जहां पे हम लोग इंस्टॉल करना चाहते हैं। उसके बाद अगर देखिएगा तो वहां पर मेंटेनेंस, सॉरी प्लांट का इंस्टॉलेशन कॉस्ट लगेगा और उसके लिए जो है आपको सिविल कंस्ट्रक्शन वर्क करना पड़ेगा, मतलब जितना भी एरिया है जिस हिसाब से आप कर रहे हैं, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोग तो मतलब पक्का मकान बनाते हैं, तो यहाँ पर जो आपको पक्का मकान ही बना करके चलना पड़ेगा, स्लैब डाल के ही चलना पड़ेगा। ओके, तो उसमें भी ज़्यादा कॉस्ट आपको आने वाला है। लेकिन फिर भी अगर टोटल कॉस्ट देखिएगा प्लांट का, तो प्लांट का कॉस्ट जो है लगभग चार करोड़ चौवन लाख से लेकर के चार करोड़ पैंसठ लाख रुपया का खर्च आने वाला है। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें कि इतना बड़ा प्लांट है तो ये कितना बिजली कंज्यूम करेगा, कितना खपत करेगा। ओके, तो यहाँ पर जो है अगर इस पूरे प्लांट को रन करते हैं दिन भर में तो तकरीबन जो है मतलब डे और नाइट मिला करके 24 आवर्स में ये तकरीबन जो है 1200 यूनिट्स बिजली कंज्यूम करेगा, खपत करेगा। ओके, 24 घंटे में। क्योंकि देखिए जो Cold Storage होता है वो 24 आवर्स रन नहीं होता है, क्योंकि देखिए वहाँ पर जो आपका एसी चैम्बर है उसका टेम्परेचर डाउन कर देते हैं, बहुत सारे लोग ऐसा ही करते हैं, डाउन कर देंगे, जितना मिनिमम से मिनिमम होगा उतना डाउन कर देंगे। उसके बाद जो है जब पूरा चैम्बर ठंडा हो जाएगा फिर उसको बंद कर देंगे, दो घंटे के लिए, चार घंटे के लिए, पाँच घंटे के लिए, छः घंटे के लिए, क्योंकि मतलब इतना ठंडा कर देंगे नॉर्मल टेम्परेचर होते होते उसको चार घंटा पाँच घंटा का समय लग जाता है। तो वहाँ पर क्या होता है, बिजली का कंज्यूमशन जो है थोड़ा कम हो जाता है, बिजली बचत होता है, ओके। और भी बहुत सारा टेक्निकल चीज़ें हैं। अगर मान लीजिए कि अगर कंटिन्यू रन कीजिए तो आपका खर्च बढ़ जाएगा। अगर मान लीजिए कि थोड़ा ठंडा करके फिर बंद कर देते हैं, फिर नॉर्मल टेम्परेचर होगा, फिर चालू कीजिएगा तो उसके हिसाब से आपका जो है कॉस्ट थोड़ा कम हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पर जो है मैं 24 आवर्स मान करके चलता हूँ कि यदि आप 24 आवर्स रन करते हैं तो वहाँ पर तकरीबन जो है 1200 यूनिट्स बिजली कंज्यूमशन होने वाला है, इतना खपत होने वाला है, ओके। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि इसके लिए हमें कितना किलोवाट का या कितना केवीए का सोलर सिस्टम लगाना पड़ेगा, ओके। तो इसका लोड अगर देखेंगे तकरीबन 300 केवीए का है। अगर इसको हम लोग सोलर फील्ड की तरह हम बात करें, भाषा में बात करें, तो तकरीबन जो है 300 किलोवाट्स का है, ओके। तो इतना का जो है हमें 300 केवीए का या फिर 300 किलोवाट्स का सोलर सिस्टम लगाना पड़ेगा इस प्लांट को रन करने के लिए, ओके। क्योंकि जैसा कि मैंने पहले बताया आपको, क्योंकि अभी जो है इसके बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि देखिए वीडियो का लेंथ बहुत बड़ा हो जाएगा और वीडियो का लेंथ बड़ा होने की वजह से प्रॉपर आप समझ नहीं पाएंगे। इसीलिए मैं इस वीडियो को दो पार्ट में लेकर के आ रहा हूं। ये एक पहला पार्ट है, इसमें जो है मैं सिर्फ आपको Project Report के बारे में बता रहा हूं, ओके। ये आपका रिपोर्ट है कि इसमें कौन-कौन सा कंपोनेंट होता है, कितना पैसा खर्च होने वाला है, ओके, और कितना एरिया रिक्वायरमेंट होने वाला है और कितना यहाँ पर आपका बिजली का लोड होने वाला है, ओके। तो लोड मैंने आपको बता दिया कि यदि आप 5500 क्विंटल पर डे का कैपेसिटी वाला अगर आप Cold Storage बनाते हैं, बिजनेस करते हैं, तो वहां पर इसके लिए जो है अगर बिजली के बारे में बात करें तो तकरीबन जो है 300 केवीए का आपको प्लांट लगाना पड़ेगा या फिर गवर्नमेंट से आपको इतना परचेस करना पड़ेगा, ओके, क्लियर। अगर मान लीजिए एक चीज़ हम समझते हैं, जैसा कि मैंने बताया कि ये कम से कम जो है 24 घंटा में 1200 यूनिट्स बिजली कंज्यूम करेगा, ओके। यदि आप सोलर प्लांट नहीं लगाते हैं तब कितना आपको बिजली भी, बिजली बिल पर मंथ आपको पे करना पड़ेगा। जैसा कि मान लीजिए अगर हम समझते हैं यहाँ पर कि 1200 यूनिट हम लोग कंज्यूम कर रहे हैं और गवर्नमेंट जो है कॉमर्शियल के लिए 8 रुपया, 9 रुपया, 10 रुपया, 11 रुपया, 12 रुपया के हिसाब से बेचती है, ओके। तो मान लीजिए कि अगर एरिया आपका उस टाइप का है, अगर वहाँ का मान लीजिए बिजली बिल अगर कम रेट में दे रही है गवर्नमेंट, तो फिर भी मिनिमम मान के चलिए 8 रुपया, 9 रुपया, 10 रुपया कुछ भी मान लीजिए, ओके। जैसा कि मान लीजिए मैं आपको थोड़ा कैलकुलेशन करके बताता हूँ, ये 1200 यूनिट तो हो गया हमारा कंज्यूमशन, ओके। अगर मान लीजिए गवर्नमेंट, गवर्नमेंट से हम लोग बिजली अगर 9 रुपीज पर यूनिट्स के हिसाब से परचेस करते हैं या फिर 8 रुपीज पर यूनिट के हिसाब से परचेस करते हैं तो कितना होगा, ओके। तो मैं यहाँ पर कर सकता हूँ 9 रुपीज, ओके। तो 9 से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो तकरीबन जो है आपको सॉरी 10,800 रुपया का जो है पर डे आपको बिजली बिल आएगा, ओके।
अगर हम लोग 1200 यूनिट पर डे कंज्यूम करते हैं तब, ओके। और रेट मैंने कंसीडर किया है नाइन रुपीज़ पर यूनिट। अगर मान लीजिए आठ रुपया कंसीडर करते हैं फॉर एग्जांपल, ओके, तो यहाँ पर चलिए मैं मान लेता हूँ एट रुपीज़, इसको मैं डिलीट करता हूँ और आठ रुपया मैं डालता हूँ, तो उसके साथ कितना आएगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डेली जो है ट्वेंटी फोर आवर्स का नौ हज़ार छः सौ रुपया का बिजली बिल आएगा पर डे, ओके। अगर मान लीजिए इसी चीज़ को अगर हम लोग ईयरली में अगर देख लें कि सॉरी मंथली देख लें कि मंथली कितना आने वाला है, तो यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, थोड़ा सा मैं इसको हाईलाइट कर ले रहा हूँ ताकि आप लोग अच्छे से देख पाएंगे। हम्म। तो यहाँ पर देखिए ये तो हमारा एक दिन का था, ओके। इसी को हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे कितना से, थर्टी से। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे दो लाख अठासी हजार जो है, दो लाख अठासी हजार रुपया ये मंथली बिजली बिल है। आप सोच करके देख सकते हैं ये कितना बड़ा अमाउंट है ये, ओके। यदि आप सोलर प्लांट लगाते हैं तो आपको कितना फायदा होने वाला है, कितना बचत होने वाला है, ओके। तो सोलर प्लांट के बारे में हम लोग कल बात करेंगे कि 300 किलोवाट का सोलर प्लांट लगाने में कितना आपको खर्च आएगा, कितना करंट का जनरेशन होने वाला है और आपको जो है कितना पैसा बचत होने वाला है, कितना पैसा सेविंग होने वाला है, ओके, क्लियर। अब हम बात कर लेते हैं कि यदि हम इतना बड़ा प्लांट लगाते हैं, यानी 5500 क्विंटल पर डे वाला कैपेसिटी का अगर हम लोग Cold Storage plant लगाते हैं, बिजनेस करते हैं, तो हमें कितना परसेंट का प्रॉफिट होगा, ओके। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस पॉइंट को मैं हाईलाइट कर ले रहा हूं ताकि आप लोग अच्छे से देख पाएंगे। तो यहां पर जो है प्रॉफिट जो है तकरीबन आपको 35% से लेकर के 45% होने वाला है, इतना आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा। अब इसमें देखिए थोड़ा बहुत आपको लेबर रहेगा, 10 से 15 आपको लेबर रखना पड़ेगा। देखिए डेली बेसिस पे रख सकते हैं या फिर मंथली बेसिस पे रख सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, ओके। लेकिन आपको जो है कम से कम अगर मान लीजिए इतना बड़ा प्लांट है तो तकरीबन जो है 10 से 15 मैन पावर हेल्पर बोलिए या फिर लेबर बोलिए, आपको कम से कम उतना रखना पड़ेगा, ओके। तो उसके हिसाब से सब कुछ माइनस करने के बाद, ए टू जेड चीज़ माइनस करने के बाद तकरीबन जो है 35% से लेकर के 40% तक आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा, ओके। तो दोस्तों कल हम लोग बात करने वाले हैं 300 किलोवाट सोलर सिस्टम से अगर हम इस प्लांट को रन करेंगे तब हमें कितना पैसा का प्रॉफिट होने वाला है, ओके। तो जो भी नए व्यूअर्स हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी इसका दूसरा पार्ट में अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन जो है आपको तुरंत मिल जाए, ओके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।